Hello friends, स्वागत है आपकी चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे J A M women versus D H A women के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे झारखंड वुमेन टी ट्वेंटी का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में मैं आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की team plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी और इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं और एक शॉर्ट वीडियो रहेगी। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे तो टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। और एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल बात की जाए वेन्यू है सेम ग्राउंड रहने वाला है, J S C international stadium complex Ranchi का ग्राउंड। और एक्सपेक्टेड स्कोर बात किया तो यहाँ पे सौ के अराउंड आपको देखने को मिल सकता है। वेदर क्लियर है, रेन का कोई चांस नहीं अभी। बाकी यहाँ पे विन मेरे को लगता है यहाँ पे थोड़े चांस ज़्यादा रह सकते हैं डी एच ए वुमेन की टीम के। इन्वेस्टमेंट इस मैच में थोड़ा ज़्यादा मत करना, कम ही रखना, लेस रख के चलना। बाकी क्योंकि डी एच ए वुमेन का फर्स्ट मैच है इस चक्कर में। और यहाँ पे जे एम वुमेन का कल एक मैच हो चुका है, तो जे एम वुमेन का कल एक मैच हो जिसमें टीम सिक्सटी वन पे ऑल आउट हो गए और वो मैच ये हार गए थे। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहेगी वहाँ पे है कुमारी सबिता। कल वाले मैच में जीरो पे आउट हुई थी, बट उससे पहले लास्ट ईयर आपको पता होगा कि सेम टूर्नामेंट झार-, झारखंड वुमेन टी ट्वेंटी का हुआ था जनवरी फरवरी के अराउंड, तो वहाँ इन्होंने लास्ट पाँच मैच में नाइन्टी वन स्कोर किए थे कुमारी सबिता ने। बैटिंग सेक्शन में दी हुई आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, बट स्मॉल लीग में थोड़ा सेफ नहीं मानता। बाकी आइला खान के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे विकेट कीपिंग करते हुए नजर आएगी और कल वाले मैच में अट्ठारह रन मारे प्लस विकेट कीपर तो कैचिंग स्टंपिंग के भी पॉइंट देगी। और लास्ट पाँच मैच में पचास पचास रन मारे थे लास्ट टाइम, तो इसलिए टीम में कंसीडर करना चाहो तो कर सकते हो कि ओपनिंग कर रहे हैं और सबसे बड़ा रीज़न यह है कि विकेट कीपर है और वुमेन मैचेस में विकेट ज़्यादा गिरते हैं, इसके कारण विकेट कीपर को अच्छे खासे पॉइंट मिल जाते हैं। बाकी सोनिया शर्मा जो टीम की कैप्टन रहने वाली है, एक तो स्टेट लेवल की प्लेयर है। स्टेट लेवल का मतलब होता है कि असम वो जन झारखंड वुमेन के लिए सबसे बेस्ट ऊपर लेवल तक खेली हुई है, जैसे कि वो, अ, सीनियर वुमेन जो भी इनका रहता है अदर स्टेट के साथ मैचेस, तो वहाँ पे लास्ट पाँच मैच में इकतालीस रन मारे थे, कोई विकेट बॉलिंग नहीं की। बट ध्यान रखना ये डोमेस्टिक मैच है तो लास्ट मैच में इक्कीस रन मारे जहाँ चार ओवर बॉलिंग भी करी, कोई विकेट नहीं मिला। बैटिंग सेक्शन अवेलेबल है, वाइस कैप्टनसी ट्राई कर सकते हो यहाँ पे सोनिया शर्मा श्याम को। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको है संध्या कुमारी, लास्ट चार मैच में पैंसठ रन बनाए, एक विकेट लिया है और कल वाले मैच में सिर्फ छः रन मारे जहाँ एक ओवर बॉलिंग डाली, कोई विकेट नहीं मिला।
बैटिंग से फ्लॉप रही, बॉलिंग में ज़्यादा ओवर नहीं डाले, सिर्फ एक ओवर डाला, इसलिए मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा हूँ। बाकी सुप्रिया सलोनी ने एक रन मारा लास्ट मैच में, और प्रगति कुमारी है जिसने लास्ट मैच में जीरो रन मारे, जहाँ एक ओवर बॉलिंग करी, दो विकेट मिले। बैटिंग सेक्शन में अवेलेबल है, ध्यान रखना सिर्फ एक ही ओवर डाला है, तो हर मैच में अगर एक ही ओवर डालेगी तो ऐसा नहीं होने वाला कि हर मैच में दो विकेट मिलेंगे। तो हो सकता है कि आज वाले मैच में शायद एक या दो ओवर डाले, क्या पता विकेट भी ना मिले। हो सकता है कि चार ओवर लास्ट मैच को देखते हुए टीम कंप्लीट भी करवा दे। तो इसलिए अगर आपको सेफ जाना है तो बैटिंग सेक्शन में ले सकते हो, बाकी आप थोड़ा डिफरेंट जाके ड्रॉप कर सकते हो। बाकी निकिता सिंह ने एक रन मारा लास्ट मैच में, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। प्रीति कुमारी जो आपको ऑलराउंडर में नजर आ रही है, लास्ट मैच में एक रन मारा जहाँ चार ओवर बॉलिंग करी और एक विकेट मिला। और बैट उससे पहले लास्ट पाँच मैच में चार रन बनाए बैटिंग से, जहाँ की कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, और विकेट लिए दो। तो मुझे पर्सनली देखोगे तो स्मॉल लीग में सेफ प्लेयर ले सकते हो, बट कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। बाकी श्रानी सोरेन के बारे में अगर बात किया तो लास्ट दो मैच में सत्ताईस रन मारे और तीन विकेट लिए, और कल वाले मैच में चार ओवर में जीरो विकेट मिले, कोई विकेट नहीं मिला और बैटिंग से एक रन मारे। बट इंपॉर्टेंट बनेगी क्योंकि चार ओवर पूरे कंप्लीट करे और उससे पहले के जो स्टैट्स हैं, दो मैच में सत्ताईस रन तीन विकेट, तो कहीं ना कहीं उस चक्कर में मैं टीम में लेके जाने वाला हूँ इसरानी सोरेन को। हिना अनीस ने लास्ट मैच में छः रन मारे, जहाँ तीन ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी शम्पी कुमारी ने लास्ट मैच में तीन ओवर बॉलिंग करी, जहाँ दो विकेट मिले, टीम में मैं लेके जाने वाला हूँ शम्पी कुमारी को। बाकी हमें मीरा महतो जो बेंच पे बैठी थी लास्ट मैच में, और एक दो एक दो बड़े प्लेयर्स जो अगर वो आते प्लेइंग लाइन तो हमारे इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, जैसे कि इसमें बड़ा नाम आपको दिखाई दे रहा होगा निधि बुले, जो आपको बॉलिंग सेक्शन में दिखाई दे रही है, पर एक अच्छी ऑलराउंडर है। लास्ट टाइम जब ये टूर्नामेंट हुआ था लास्ट ईयर, तो उसमें पाँच मैच में इक्यावन रन मारे थे और आठ विकेट थे निधि बुले ने। तो हमारे लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में इंपॉर्टेंट बनेगी। इवन आप वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो यहाँ पे निधि बुले को, बट लास्ट मैच नहीं खेली थी, चक्कर में हम स्मॉल लीग में इस मैच में ट्राई नहीं कर रहे। अगर आती है प्लेइंग लाइन में टॉस के बाद तो मैं जरूर टीम में ट्राई करने वाला हूँ, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग दोनों में। मीरा महातो पाँच मैच चार विकेट ऑलराउंडर सेक्शन में दी हुई है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, लास्ट मैच नहीं खेली थी। गिन्नी गीता लास्ट चार मैच में एक विकेट उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। और यहाँ पे पल्लवी भारद्वाज ने लास्ट पाँच मैच में दो विकेट ले, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। इंपॉर्टेंट प्लेयर बोलोगे तो मेरे लिए पर्सनली यहाँ पे रहने वाले यहाँ पे सोनिया श्याम, इला खान, देन यहाँ पे रहेगी प्रीति कुमारी, इसरानी सोरेन, शम्पी कुमार कुमारी, और यहाँ पे है निधि बुले और महतो को प्रेफर कर सकते हो अपनी टीम में। यहाँ पे अगर बात किया डीएचए वुमेन के बारे में तो इनका फर्स्ट मैच है और ध्यान रख के चलना, बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे हो सकता है थोड़ा सा, तो ज़्यादा कंफ्यूज मत होना। और यहाँ पे सुलेखा कुमारी आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट टाइम जब ये खेली थी ये सेम टूर्नामेंट, लास्ट पाँच मैच में साठ रन बनाए थे। एक्सपेक्टेड है कि ओपनिंग करते हुए नजर आ सकती है। और लास्ट चौदह मैच में वन थर्टी नाइन रन भी स्कोर किए थे अपने डोमेस्टिक स्टैट्स करियर में, क्लब लेवल में। और जो सेम टूर्नामेंट होता है उसमें अलग पाँच मैच में साठ रन मारे थे। तो आप चाहो तो सुलेखा कुमारी को ट्राई कर सकते हो, बट मैं थोड़ा ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूंगा। बट विकेट कीपिंग सेक्शन में दी हुई है, अब देखते हैं इनके लिए विकेट कीपिंग यहाँ पे सुलेखा कुमारी करेगी या जया कुमारी करेगी। अगर सुलेखा कुमारी करेगी तो आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में ले सकते हो। अगर नहीं करेगी तो फिर ग्रैंड लीग में ट्राई करना सुलेखा कुमारी को, और यहाँ पे जया कुमारी उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। लास्ट दो मैच सिर्फ तीन ही रन बनाए थे लास्ट ईयर, तो उतना कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं रहा था। बाकी पुष्पा महतो के बारे में अगर बात किया तो लास्ट पाँच मैच में सैंतीस रन स्कोर किए थे लास्ट टाइम इस टूर्नामेंट है, बट उससे पहले देखोगे क्लब लेवल में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। और ध्यान रखना क्लब लेवल में बॉलिंग भी करती है, दस मैच में तीन सौ पैंसठ रन और दस विकेट है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देखते हुए मैं अपनी टीम में लेने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन में आपको एक ऑलराउंडर की टाइप प्लेयर मिल रही है, बट लास्ट टूर्नामेंट है बॉलिंग नहीं की थी, तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है कि बॉलिंग करेगी या नहीं करेगी, तो ये थोड़ा डाउट वाला है क्योंकि लास्ट टूर्नामेंट में तो बॉलिंग नहीं करी थी लास्ट के पाँच मैच में। बाकी क्लब लेवल में बॉलिंग करते हैं जहाँ विकेट्स भी निकाले दस मैच में दस, बैटिंग से काफ़ी अच्छे स्टैट्स हैं, तो इसलिए कहीं ना कहीं बोलूँगा तो यहाँ पे आप महातो को ले सकते हो स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग दोनों में। नीलम मेहता लास्ट नौ मैच इक्यासी रन एक विकेट क्लब लेवल में, और लास्ट ईयर जो टूर्नामेंट आता है उसमें तीन मैच में आठ रन बनाए, पर्सनली उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। खुशबू कुमारी आपको बैटिंग सेक्शन में नजर आएगी, कहीं ना कहीं आप टीम में पिक करना चाहो तो कर सकते हो। रीज़न क्या है कि लास्ट पाँच हज़ार पैंतीस रन बनाए थे, एक विकेट लिए थे लास्ट ईयर टूर्नामेंट में। और दूसरी रीज़न ये है कि जो क्लब लेवल के परफॉर्मेंस यहाँ पे खुशबू कुमारी के बहुत बढ़िया है, सात मैच में तीन सौ तिरानवे रन और ग्यारह विकेट्स है सत्रह मैचेस में। तो ध्यान रख के चलना, इस चक्कर में खुशबू कुमारी को बैटिंग सेक्शन में अवेलेबल ले सकते हो। फारा का कुछ स्टैट्स अवेलेबल नहीं है। बाकी मोनिका मुर्मू आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगी, और सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि स्टेट लेवल की प्लेयर है और यहाँ पे आरती कुमारी भी, तो इन दो प्लेयर्स को टीम से मिस मत करना। इवन वाइस कैप्टनसी और कैप्टनसी की अच्छी पिक बन सकती है। लास्ट ईयर जो टूर्नामेंट था पाँच मैच में अड़तीस रन बनाए थे, चार विकेट लिए थे। ये इसके जो स्टैट्स हैं ये स्टेट लेवल के स्टैट्स हैं, ध्यान रखना। तीन तरह के स्टैट्स मैंने आपके साथ शेयर किए। क्लब लेवल, क्लब लेवल होता है छोटा लेवल, जो कि मतलब जनरली कोई क्रिकेटर अगर खेलता है तो सबसे पहले क्लब में खेलता है, तो इसलिए उस क्लब लेवल की परफॉर्मेंस अलग है, और जो लास्ट ईयर टूर्नामेंट होता है उसकी अलग है, और जो लास्ट ईयर इनका जो स्टेट लेवल की परफॉर्मेंस हुई थी वो अलग है। तो मोनिका मुर्मू की जो इसके आगे प्लेन का साइन बनाया तो ये लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस है और ये क्लब लेवल की परफॉर्मेंस है। लास्ट मैच में जो अड़तीस रन बनाए और चार विकेट सोफा टूर्नामेंट में यहाँ पे मोनिका मुर्मू ने लिए थे। कहीं ना कहीं मैं कैप्टनसी करने वाला हूँ क्योंकि स्टेट लेवल की प्लेयर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगी, और क्लब लेवल की बैटिंग में परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है, और बैटिंग बॉलिंग में भले ही उतनी अच्छी नहीं रही हो बट यहाँ पे आज वाले मैच में अच्छा कर सकती है। आरती कुमारी इंपॉर्टेंट बनेगी, स्टेट लेवल की प्लेयर है, लास्ट सत्रह सात मैच में ग्यारह रन बनाए, सात विकेट लिए हैं, और लास्ट ईयर भी लास्ट के चार चौदह मैच चौदह मैचेस में चौदह रन बनाए, चार मैच में चौदह रन बनाए थे, तीन विकेट लिए थे। तो ये आपके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए इंपॉर्टेंट बनेगी। मोनिका मुर्मू आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे सकती है, और आरती कुमारी मेन बॉलर है, बैटिंग से एक्सपेक्टेशंस मत रखना। बाकी श्रेया झा चार मैच अट्ठाईस रन एक विकेट, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी फिलहाल। बाकी प्रेरणा कुमारी के स्टैट्स अवेलेबल नहीं है, और यहाँ पे है नेहा शॉ। नेहा शॉ के बारे में अगर बात करें लास्ट मैच में चार विकेट है, और अंजलि दास के छब्बीस मैच में छब्बीस विकेट है, बट लास्ट ईयर पाँच हज़ार सिर्फ दो ही विकेट लिए थे। और मुस्कान कुमारी ने नौ मैच में बीस रन नौ विकेट, लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस तो नहीं है बट एक क्लब लेवल की परफॉर्मेंस है। और शांति कुमारी को मैं इसलिए लेने वाला रीज़न क्या है कि ये स्टेट लेवल की प्लेयर है, तो रीज़न ये है तो मैं इसको लेने वाला क्लब लेवल में ग्यारह मैच में बारह विकेट निकाले हैं, बट स्टेट लेवल में थोड़ा परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, पाँच मैच में कोई विकेट नहीं निकाल पाई थी, बट स्टेट लेवल के लिए खेलना ही बहुत बड़ी बात होती है, इसलिए मैं कहीं ना कहीं शांति कुमारी को इस चक्कर में टीम में प्रेफर करने वाला हूँ। तो इसमें मैंने कोई प्रॉपर बैटिंग ऑर्डर में लिखा नहीं, जस्ट मैंने आपको आ, मैंने हो सकता है कि बैटिंग ऑर्डर जनरली ये आपको देखने को मिल सकता है, बट जनरली आप हो सकता है कि यहाँ पे आपको आ, एक आधे प्लेयर ऊपर नीचे हो सकते हैं और ध्यान रख के चलना। मैंने सबको एक तरीके से कंबाइन लिखा और आपके स्टैट्स यूज़ करके हम इसको टीम में बना सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट मैच है तो कोई भी टीम प्लेइंग इलेवन खिला सकती है। बट मेरे अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट बोलेगी तो उसमें सुलेखा कुमारी रहेगी, महातो रहेगी, खुशबू कुमारी रहेगी, मुर्मू रहेगी, आरती कुमारी रहने वाली है। और यहाँ पे बॉलिंग में देखोगे तो शांति कुमारी, और यहाँ पे अगर थोड़ा डिफरेंट जाओ तो ग्रैंड लीग में नेहा शॉ और यहाँ पे आपके लिए मुस्कान कुमारी इंपॉर्टेंट बन सकती हैं। तो ये पर्सनली मेरे कुछ स्टैट्स डीएचए वुमेन की टीम से तरफ से हैं। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ, यहाँ पे दो ही ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ, बाकी सेम टीम को आप किसी अदर ऐप में लगा सकते हो। आपको रीजंस बताऊंगा कि कई रीजंस की वजह से हम वीडियोस में किसी अदर ऐप को शो नहीं कर सकते, तो सेम टीम को आप किसी अदर ऐप में लगाना चाहो तो लगा सकते हो। क्रिएट का कोई इशू नहीं आने वाला। बाकी हम इसी ऐप में खेलते हैं जो आपके सामने दिख रही है। आपको ज़्यादा सेम ऐप पे खेलना अच्छा अर्न करना है, क्योंकि लास्ट वन टू ईयर्स हम काफ़ी अच्छा अर्न कर रहे हैं। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहाँ आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। बाकी फटाफट बात किया तो मेरे अकॉर्डिंग स्मॉल लीग की टीम आपके लिए जो रहने वाली है वो मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी। मैंने यहाँ पे आई खान को लिया हुआ है और यहाँ पे आप ले सकते हो एस कुमारी को, जया कुमारी फिलहाल उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगी। बाकी मैंने लिया यहाँ पे सोनिया को, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगी। प्रगति कुमारी ने लास्ट एक मैच में एक ओवर डाला था जहाँ विकेट दो लिए थे, तो इस चक्कर में ले रहा हूँ। बाकी मेरा पर्सनली अगर एक ओवर बॉल डालते हैं फिर से तो मेरे को पर्सनली उतना लेने का मन नहीं है। बाकी के सबिता को ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, एक्सपेक्टेड है कि ओपनिंग करते हुए नजर आ सकती है। और अगर बात की जाए तो यहाँ पे पी महातो को लिया, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकती है, और खुशबू कुमारी भी। तो ये दो प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं, खासकर से आपके लिए गेम चेंजर। बाकी मैंने लिया है यहाँ पे मुर्मू को, आरती कुमारी को और यहाँ पे पी कुमारी को। पी कुमारी का मतलब है प्रीति कुमारी, जिसने लास्ट मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों की थी, बट कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं था बैटिंग के साथ। बाकी एम महातो जो आपको दी हुई है यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे वो आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो एम महातो को, ये जरूर ध्यान रख के चलना। एम महातो जो रहने वाली है आपके लिए वो ग्रैंड लीग की स्पेशल पिक बन सकती है, ध्यान रख के चलना इस चीज़ को। तो एम महतो के साथ जाना ग्रैंड लीग में। बाकी इसके अलावा देखोगे तो आपके लिए फ़िलहाल इतनी कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाली नहीं है मेरे लिए ऑलराउंडर सेक्शन में। बाकी निधि बुले अगर प्लेइंग लाइन में आते हैं तो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में लेने वाला हूँ, इवन वाइस कैप्टनसी भी कर सकते हो। शॉ को मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड कर सकता हूँ। आई सोरेन को मैं इसलिए ले रहा हूँ, चार ओवर कंप्लीट करे। और यहाँ पे शांति कुमारी को रीज़न बता चुका हूँ कि स्टेट लेवल के प्लेयर इसलिए ले रहा हूँ। और तीसरी रीज़न यहाँ पे शम्पी कुमारी ने कल दो विकेट लिए तीन ओवर में। और इसके अलावा अगर देखोगे तो यहाँ पे संध्या कुमारी, एच अनीस एच अनीस को एच अनीस को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, हिना अनीस को और ए दास को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी फ़िलहाल जो मैंने प्लेयर प्रेफर करे हैं आपको मैंने जो बताया वो मेरे अकॉर्डिंग ये रहेंगे। अब कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के बारे में अगर बात की जाए, अगर आप यहाँ पे आते हैं पी कुमारी की जगह आप यहाँ पे निधि बुले ले लेना, अगर निधि बुले खेलती है तो ठीक है, तो ये चेंज मैं कर सकता हूँ।
कैप्टनसी मैं देख के जा रहा हूँ यहाँ पे मुर्मू को, वाइस कैप्टनसी में आरती कुमारी को। आपके वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी की जो ऑप्शन है उसमें है सोनिया, और फिलहाल अगर देखा जाए तो उसमें है खुशबू कुमारी, पी कुमारी, इनको ट्राई कर सकते हो आप। और निधि बुले आते हैं, निधि बुले। ग्रैंड लीग की टीम वन ये रह सकती है। विकेट कीपर चेंज किया, वाइस कैप्टनसी चेंज करी है। यहाँ मैंने एक बैट्समैन के सेक्शन में ड्रॉप करके यहाँ मैं एन शॉ के साथ गया हूँ और यहाँ मैंने फिलहाल ये टीम रखी है। ग्रैंड लीग की टीम टू ये रहेगी। यहाँ पे मैंने वापस आई खान को लिया है और यहाँ पे अगर देखोगे तो कैप्टनसी मुर्मू को, मैं वाइस कैप्टन कैप्टनसी मैं मुर्मू को नहीं, मैं आरती कुमारी को दूंगा। ग्रैंड लीग है तो यहाँ पे वाइस कैप्टनसी बुले को दिया, मान के चलो बुले खेलती है तो, और यहाँ पे महतो को ट्राई करा है। तो एक स्मॉल लीग की टीम दी है, यहाँ पे दो ग्रैंड लीग की टीम थी। बाकी जो फाइनल टीम होगी वो आफ्टर आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। तो मिलते हैं फाइनल टीम टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।